इस स्कोर से आपके आने वाले समय में अगर कोई loan लेने की आप सोच रहे हैं क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, ये हमने जाना बलवंत जी से। लेकिन जहाँ तक बात है इसे सुधारने की, ऐसे भी कुछ केसेस हो सकते हैं जहाँ पर क्रेडिट हिस्ट्री या तो नहीं है तो इसे बिल्ड कैसे किया जा सकता है, और अगर खराब हिस्ट्री है तो कैसे इंप्रूवमेंट लाया जा सकता है इसमें। इनफैक्ट आपको क्विक स्टेप्स यहाँ पर बता देते हैं। अगर आप अपने civil score को इंप्रूव करना चाहते हैं तो सबसे पहला, जैसे कि एक्सपर्ट ने कहा कि यहाँ पर जो ब्यूरो आता है, जो ब्यौरा होता है आपकी रिपोर्ट में, वो महज दो सालों का आता है, जबकि आपका प्रीवियस सात साल में जो भी आपने ट्रांजैक्शंस करें हैं उसका रिफ्लेक्शन होता है। यानी आपके पास समय है तो आप अपनी ई को धीरे धीरे ट्रैक पर ला सकते हैं। आ, कोई क्रेडिट कार्ड अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो टाइमली सबका पेमेंट करो। और एक और अच्छी टिप ये हो सकती है कि अगर आपको कोई भी लमसम अमाउंट मिलता है तो उसका आप loan को चुकाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। स्कोर को सुधारने के लिए आप अपना एक सिक्योर्ड क्रेडिट कार्ड लेने की भी सोच सकते हैं। साथ ही बैंक के फिक्स्ड डिपॉजिट्स पर आपको सिक्योर्ड ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी मिलती है। ये कुछ स्टेप्स हो सकते हैं जिससे आप अपना स्कोर सुधार सकते हैं। इनफैक्ट बलवंत जी, हमने, मैंने कहीं पढ़ा कि बार बार कई लोग you know inquiry करते हैं पर्सनल loan को लेकर, हालाँकि वो loan शायद ना भी लें, लेकिन क्या इसका भी कुछ नेगेटिव इंपैक्ट होता है civil score के ऊपर? क्या बैंक उनको एज क्रेडिट हंग्री देखता है कि ये बार बार loan के लिए अप्लाई करता है? इसका क्या रिलेशन है आपस में?
ये एकदम सही कहा पल्लवी आपने। जैसे आप बार बार loan के लिए अप्लाई करते हैं तो ये रिफ्लेक्ट करता है कि आप एक एकदम डेस्परेट है loan के लिए और आपकी जो क्रेडिट की हंगर है वो बताता है।
हम्म
इसकी वजह से जैसे बार बार आप, और ये जितनी भी आप क्रेडिट loan के लिए एप्लीकेशन करते हैं, भले आप loan अवेल करें या नहीं करें, वो इंक्वायरी के तौर पे सिबिल के रिपोर्ट रिकॉर्ड में दर्ज हो जाता है।
हम्म
बहुत तो बहुत ज़्यादा अगर इंक्वायरी रहेगी तो जो लेंडर है उसको ये रिपोर्ट आ जाती है, वो देखता है अरे दस जगह अप्लाई किया, बीस जगह अप्लाई किया, तो आपका जो नेगेटिव परसेप्शन बन जाता है लेंडर के दिमाग में।
हम्म हम्म
तो अगर आपको loan नहीं लेना है तो आप अप्लाई मत करिए, और बहुत ज़्यादा जगह आप अप्लाई करेंगे तो भी आपका सिबिल रिपोर्ट भी ख़राब दिखेगा और जो आपका civil score है उस उस पर भी एडवर्स इम्पैक्ट आएगा और हो सकता है आपका नीचे आ।
हम्म हम्म तो बैंक से जो आपका रिलेशनशिप है वो ओवर द इयर्स बनता है। अगर आप एक ही बैंक में आपका खाता है तो वहाँ पर आप अगर loan के लिए अप्लाई करते हैं वहीं पर नेगोशिएट करके कंडीशंस में कुछ सॉफ्टनेस या बदलाव ला सकते हैं। बार बार अप्लाई करने से civil score पर आपका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है।